कि सही मायने में अगर रिजल्ट पाना है तो काम कोई स्पीड से करना पड़ेगा अगर आप काम कोई स्पीड से नहीं करते हैं तो निश्ची तोर से काम्याबी से कुछ तो दूर रह जाएंगे हाई फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आज बात करेंगे काम्याबी पाने के लिए स्पीड क्यों जरूरी है मैं पंचम गुपता ट्रेनर और मोटिवेशनल स्पीकर आपका हर्दिक स्वागत और अभिननदन करता हूँ मित्रों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने साथियों में सेर जरूर करिएगा क्योंकि ये वीडियो काम्याबी पर खास वीडियो है काम्याबी पाने के लिए हमको स्पीड की जरुरत पड़ती है क्यों जरुरत पड़ती है क्योंकि जब हम सही समय पे काम खतम करना चाहते हैं तो हमें स्पीड से काम करना पड़ेगा लच्छे को हासिल करने का सबसे बहतर फार्मूला है कि लच्छे में समय का boundation होता है और अगर हम समय पे काम खत्म नहीं कर पाए तो निश्ची तोर से हमें काम्याभी नहीं मिल पाएगी इसलिए समय पे काम खत्म करने के लिए speed से भागना पड़ेगा और यही speed काम्याभी दिलाती है speed जरूरी है लच्छे बनाने की speed होने चाहिए सोचने का speed होना चाहिए काम करने का speed होना चाहिए साथी साथ result देने का speed होना चाहिए अगर आप result भी धीरे धीरे देते हैं काम भी धीरे धीरे करते हैं सोचते भी धीरे धीरे हैं और लच्छ बनाने में भी अगर देर कर दिया है तो निश्ची तोर से कामयावी आपसे दूर चली जाएगी कामयावी पाना है तो हर चीज में स्पीड बनाना पड़ेगा तिंकिंग स्पीड से, वर्क स्पीड से, आईक्यू लेबल स्पीड से और साथ ही साथ आपके काम का result, काम का performance, आपका productivity वो भी speed से आना चाहिए और जिस दिन एह हो गया, काम्याबी आपके कदम चुमेगी, काम्याबी आपको बुलंदी पर ले जाएगी speed जरूरी है, अगर speed नहीं है, तो यू समझे कि आपके काम का छोटा छोटा result आ रहा है बटे काम्याबी नहीं हो सकती है, काम्याबी पाने के लिए काम का समय पे होना जरूरी है काम का तेजी से होना जरूरी है, काम को सही समय पर result देना जरूरी है और जीवन में अगर यह हो गया तो निश्ची तवर से काम्याभी मिलनी ही है इस सही मायने में अगर रिजल्ट पाना है तो काम कोई स्पीड से करना पड़ेगा अगर आप काम कोई स्पीड से नहीं करते हैं तो निश्चीतर से काम्याभी से कुछ तो दूर रह जाएंगे इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने साथियों में सेयर करके हमारा सपोर्ट करिएगा बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू भेरी मच